हेलो दोस्तु आपका मेरी यूटूब चैनल सेलर्स हमें फिर से स्वागत है और दोस्तु आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे वीशिफ मनेजमेंट के बारे में वीशिफ मनेजमेंट कैसी कंपनी है, इस कंपनी में कैसी जॉाइनिंग करें और फैशर को लेती है कि नहीं लेती है तो guys आज की इस वीडियो में इसी कमपनी के बारे पूरा बात करेंगे तो guys वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सबसे मेरी रुकास्ट है अगर आप मेरे चैनल पे नहे हैं तो प्लीज चैनल को लाइक करें शेर करें और सबस्क्राइब करना ना भूलें Guys Vship Management जो है वो वर्ल्ड के टॉप लिस्टड कमपनी में आती है Vship Management बेसिकली जो है वो UK की कमपनी है और इस कमपनी का जो हैड ओपीस है guys वो लंडन में है और इंडिया में इस कमपनी के 4-5 offices है Bombay, Chennai, Delhi, Kolkata और Chandigarh इस कमपनी के offices है Bombay जो है guys वो इंडिया का main office है इंडिया का head office है जहांसे वो इंडिया की पूरी manning करती है और Bishop Management जो है guys वो पूरे word से manning करती है यह नहीं कि आप अके लिए इंडिया से manning करती है पूरे word से manning करती है आपको इस कमपनी का हर एक country में एक यह दो office ज़रूर मिलेगा और इस कमपनी का guys आर्पेसल नंबर जो है वो MUM082 है जो की डिजी शिपिंग द्वारा approved है और वी शिप मनेजमेंट guys बहुत बड़ी company है बहुत ही ज्यादा reputed company है आपको इस company के पास guys हर तरह के वैसल मिलेंगे आपको इस company के पास wall carrier, container vessel, tanker vessel, BLCC, ULCC, gas tanker, passenger vessel और offshore vessel भी मिलेंगे इवन इस company के पास आपको जो वो tugboats भी मिलेंगे मतलब हर टाइप के वैसल जो वो आपको इस company के पास मिल जाएंगे और B ship management जो है guys वो फ्रेशर को नहीं लेती है अगर आप इस company में as a fresher join करना चाहते हो तो guys बहुत मुस्किल as a fresher इस company में join करना और इस company में join करने के लिए guys आपके पास minimum जो है वो 15 to 18 month का rank experience होना चाहिए चाहिए किसी वैसल का experience है आपके पास आपको हर टाइप के वैसल इस company के पास मिल जाएंगे अगर guys आपके पास touch वैसल पर शीलगी है ऐपने ओफैर बैसल पर सिलगी है तब भी आप इस company में try कर सकते हो अप्लाई कर सकते हो और company आपको ले भी लेगी क्योंकि this company के पास आपको परतर के वेसल मिलेंगे और आपको इस company में as a viper और OS apply करने के लिए guys minimum watch keeping होना जरूरी है इस company में अगर आपके पास watch keeping है तो आप इस company में as a viper और as a OS apply कर सकते हो और guys अगर आपको as a av or oily apply करना इस company में तो guys आपके पास watch keeping plus cop plus 18 to 24 month rank experience चाहिए तब जाके guys ये company आपको लेगी और guys इस company में apply करने के लिए एक site भी है जिसका नाम है vcrew.india.com तो guys आपको google पे जाके search करना है vcrew.india.com सर्च करने के बाद guys आपके सामने जो है वो recruitment का page जो हो open हो जाएगा तो guys सबसे पहले वो space पे जाके आपको अपना account create करना है और उसके बाद guys उस space पे जो भी recruitment होगा आपको show हो जाएगा इस company का जो भी recruitment है वो सारा open हो जाएगा आपके सामने तो guys आप इस company में direct भी apply कर सकते हो और इस site का link guys आपको मैं description box में दे दूगा अगर guys आपके पास किसी भी बैसल का experience है तो आप इस company में apply कर सकते हो क्योंकि इस company के पास हर type के बैसल के लिए vacancy रहती है चाहिए officer हो या crew दोनों के लिए अच्छी vacancy रहती है इस company में और b ship management में guys reference भी लगता है अगर आपका को relative इस company में पांच से साल से काम कर रहा है as a officer rank पर तो आपका वो इस company में as a fresher भी आपको by reference लगवा सकता है इस company में और salary की बात करें तो guys इस company में salary बहुत अच्छी है ओस और वाइपर की salary इस company में guys 600 से 800 डोलर तक जाती है और ab oiler की salary इस company में बारा से चोड़ा सो पंदरा सो डोलर तक जाती है और officer level में भी guys बहुत अच्छी salary इस company में तो salary की मामली में कोई दिक्कत नहीं है और contract की बात करें तो guys इस company में officer के लिए guys 4 month का contract period है और crew level के लिए guys कहीं पर 6 month का contract period है और कहीं पर 9 month का contract period है इस company में और B ship management guys बहुत अच्छी company है आपको इस company के vessel पे हमेशा जो हो mixed crew मिलेगा यह नहीं के इंडियन मिलेगा तो इंडियन मिलेगा ऐसा नहीं है हमेशा mixed crew रहता है इस company के vessel पे बट जहातर आपको जो है इस company के vessel पे इंडियन और फ्लीपन कुरू ज़्यादा मिलेगा और इस company के vessel जो है guys वो worldwide sell करते हैं तो इस company के vessel पे आपको यूएस वीजा मस्ट होता है अगर आपके पास है तो ठीक है अदरवाइस company में खुद प्रवाइड करवाके देती है और इस company के vessel पे आपको wifi मिलेगा खाना पीना भी मस्ता कोई दिक्कत नहीं है और वी शिप मनेजमेंट गाइस वोल्ट की नंबर वन management company है और वी शिप मनेजमेंट गाइस आपको श्पोंसिब भी परवाइड करवाती है तो लानी maritime institute से तो गाइस मेरे साब से overall best company है अगर आपके पास किसी भी टाइप के वैसल का experience है चाहे टाग बोट को या पैसंदिर वैसल को आपके पास officer वैसल का मतलब किसी तरह के वैसल का experience हो तो आप इस company में जरूर ट्राइ करें इस company में आप्लाइ करने के लिए आपको description box में इस company का email address और इस company का job link गाइस मैं दे दूँगा तो अभी भी मैं इस company के place पर गाइस बहुत सी vacancies है officers के लिए vacancies है, AV owner के लिए vacancies है, ETU के लिए और fitter के लिए vacancies है इस company में तो guys आप जुरूर इस company में जाके अप्लाइ करें तो guys आज की वीडियो में बस इतना था, thank you for watching this video